नमस्कार आपका स्वागते राजनामा टीवी पे मैं भूगनम आपके साथ एक बार फेम बॉलिवूड एक्टर श्रियस तलपड़े को बीते 14 दिसंबर को हाट अटेक आया था दिन बर अपनी अपकमिंग फिल्म वैलकम टू दे जंगल की शुटिंग करने के बाद कर पहुचे श्रियस को यह अटेक आया था जिसके बाद बे बेहोश हो गए 47 साल के एक्टर को बेहोशी की हालत में जब वाइफ दिप्ती ने हॉस्पिटल पहुचाया तो पता चला कि उन्हें हार्ट अटेक आया है इसके बाद डॉक्टर्स ने उनकी अंग्योप्लास्टी की दीरे दीरे रीकवर हो रहा है श्रियस ने इस इंसिडेंट के बाद पहली बार मीडिया से बात की एक इंटर्वियू में श्रियस ने कहा कि इस हार्ट अटेक के बाद उन्हें दूसरा जनम मिला है 14 दिसंबर के शाम के बारे में बात करते वे श्रियस बोले उस दिन में अपनी अपकमिंग फिल्म वैलकम टू दे जंगल के शूटिंग कर रहा था सेट पर ही मैंने मिलिटरिक सैस की शूट खत्म होने के बाद मेरे बाए हाथ में दर्ड शुरू हो गया था सास लेने में तकलीफ हो रही थी दर्ड इतना ज़्यादा था कि मैं कपड़े बदलने के लिए वैनेटी वैंट तक नहीं जा पा रहा था शुरू आगे बताया घर पहुचा तो मेरी हालत दे कर वाइफ दिपती मुझे लेकर फॉरण हॉस्पिटल पहुची हॉस्पिटल के गेट पर पहुचते ही मुझे हार्ट अटेक आया और मैं बहुच हो गया इसके बाद डॉक्टर्स ने मुझे इमर्जेंसी ट्रीटमेंट दिया सीपियार दिया, अलेक्टिक शॉक दी और इस तरह मुझे फिर से जिन्दा किया गया जिस वक्त मेरा ट्रीटमेंट चल रहा था, मैं कई मिनिट्स के लिए क्लिनिकली डेट हो चुका था अपनी हैल्थ पर बात करते विश्यस ने कहा, मेरी फैमली में कई लोगों को हार्ट अटेक आ चुका है पर यह पहली बात था जब मैं हॉस्पिटल में एडमिट हुआ हॉस्पिटल पहुचा तो ऐसास हुआ कि जान है तो जहान है मैं 20 साल की उमर से लगातर काम कर रहा हूँ और अब 47 साल का हो चुका हूँ मैं ना तो स्मोकिंग करता हूँ ना ही ड्रिंक हेल्दी लाइफ स्टाइल फॉलो करता हूँ अगर इस सब करने के बाद भी मेरे साथ यह हो सकता है तो सोचिए जो लोग स्मोकिंग ड्रिंक करते हैं उनका क्या होगा अपनी हेल्थ को बिल्कुल हलके में ना ले रैगुलर डॉक्टर्स विजिट चरूर करें